स्वागत है आपका आपके अपने चैनल मम्मा's फूड कॉर्नर में। फ्रेंड्स, सबसे पहले तो आप सभी को एडवांस में हैप्पी Diwali और उसी को सेलिब्रेट करने के लिए यहाँ पे मैं एकदम टेस्टी kaju katli चॉकलेट के साथ लेकर आई हूँ, जो कि आप देख ही सकते हैं कितनी ज़्यादा yummy दिख रही है। और फ्रेंड, ये सिर्फ 10 मिनट के अंदर इसे आप आराम से बना सकते हैं और इसे पहले से बनाकर रख सकते हैं और त्योहारों में एंजॉय कर सकते हैं। और फ्रेंड, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ वीडियोस को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना, बेल आइकन दबाना और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। आइए बनाते हैं हम हमारी tasty tasty kaju katli with chocolate. तो इसके लिए यहाँ पे मैं एक बाउल ले लूँगी, आप अपने घर में रखा हुआ कोई भी बर्तन मेजरिंग के लिए ले सकते हैं। तो यहाँ पे मैं एक कटोरी भर के जो है फ्रिज में रखी हुई काजू लेंगे। इससे होगा ये कि जब हम काजू पीसेंगे तो उसका ऑयल नहीं छूटेगा। तो यहाँ पे हमने फ्रिज में रखी हुई एक कटोरी काजू ले ली है और उसको मैं मिक्सी में डाल दूँगी। और मिक्सी में हमें एक साथ नहीं पीसना है, जो पल्स मोड होता है उसमें हमें एकदम बारीक पाउडर बना लेना है इसका। तो ये आप देख सकते हैं हमारी काजू बढ़िया एकदम बारीक पीस कर रेडी हो गई है। अगर आपके काजू में थोड़ा बहुत ऐसे मोटे से दाने दिख रहे हो तो आप छान लीजिए। मेरे इसमें बिल्कुल अच्छे से स्मूथ पीस गया था पाउडर, तो मैं नहीं छान रही हूँ। अब यहाँ पे एक भारी तले वाली कढ़ाई में ले लूँगी और आधी कटोरी हम नाप के शक्कर डाल लेंगे। हमने एक कटोरी काजू ली थी तो आधी कटोरी हम शक्कर लेंगे और पाव कटोरी उसी कटोरी से पानी लेंगे। मेजरिंग का आप थोड़ा सा बस ध्यान रखेंगे तो बहुत ही अच्छी बनेगी हमारी kaju katli. अब यहाँ पे हाई फ्लेम पे हम शक्कर को मेल्ट होने देंगे और बीच में चलाते रहेंगे। और इसमें मैं फ्लेवर के लिए करीब दो से तीन हरी इलायची पीस के डाल दे रही हूँ, इससे फ्लेवर बहुत ही अच्छा आएगा हमारी kaju katli का। और इसकी हमें एक तार की चाशनी बनाना है, तो शक्कर मेल्ट होने के बाद दो तीन मिनट हम इसे और अच्छे से हाई फ्लेम पे पकाएंगे और फिर चम्मच में इस तरह से कोट करके थोड़ा सा फूकेंगे उसको, क्योंकि बहुत गर्म है चाशनी। और इस तरह से हम दो उंगलियों के बीच में देखेंगे, अगर तार जैसा बन रहा है तो हमारी चाशनी रेडी है, और अगर तार नहीं बन रहा है तो एक आध मिनट और पका लें। जब तार बनने लग जाए तब हम उसमें हमारा जो काजू हमने पीसी है वो हम डाल के इसे लो फ्लेम पे मिक्स करेंगे अच्छे से बढ़िया। और इसमें मैं करीब डेढ़ टीस्पून जो है शुद्ध घी डाल रही हूँ, इससे फ्लेवर और टेक्सचर मिठाई का बहुत ही बढ़िया आएगा। तो इस तरह से हमें चलाते हुए करीब दो तीन मिनट के लिए पका लेना है। इसे हमें बहुत ज़्यादा एकदम ड्राई नहीं करना है, बस ये मैं आपको दिखाऊंगी इस तरह से कंसिस्टेंसी इसकी हो जाएगी दो तीन मिनट बाद। तो इसे हम बंद कर देंगे गैस को, और बंद गैस पे भी हम इसको थोड़ा सा एक आध मिनट के लिए चलाते रहेंगे ताकि ये बढ़िया अच्छे से ठंडा हो जाए। अभी मेरा गैस बंद है और थोड़ा सा एक आध मिनट इसको हम इसी तरह से फेंटते रहेंगे ताकि एकदम स्मूथ टेक्सचर आ जाए हमारी kaju katli का। और यहाँ पे मैं एक बटर पेपर पे घी लगा के इसको रेडी कर ले रही हूँ। और जो हमारा kaju katli का मिश्रण है वो थोड़ा सा एक आध दो मिनट और ठंडा हो जाए, उसके बाद हम इसको बटर पेपर पर निकाल लेंगे और उसी की मदद से इसको थोड़ा सा गूंधेंगे इस तरह से जैसे मैं बता रही हूँ। ये आप देख सकते हैं बिल्कुल थोड़ा सा ठंडा होने पर ही कितना अच्छा इसका टेक्सचर हो गया है। और ये हमारी kaju katli का मिश्रण बिल्कुल रेडी है।
अब यहाँ पे हम चॉकलेट की लेयर देंगे तो उसके लिए यहाँ पे मैं चॉकलेट मेल्ट कर ले रही हूँ। मैं डार्क चॉकलेट ले रही हूँ, आप चाहो तो वाइट चॉकलेट भी ले सकते हैं। और जिस बर्तन में हमको सेट करना है मिठाई उसमें मैं बटर पेपर डाल दूँगी। और चॉकलेट की लेयर आप पतली मोटी जैसे आपको पसंद हो वैसे आप लगा सकते हैं। मैं थोड़ी सी मोटी लेयर ही लगा रही हूँ। और ये हमारी kaju katli को भी हमने बेल लिया है, जितना आप चाहें उतना मोटा पतला बेल सकते हैं। और अगर आपको सिंपल kaju katli बनाना हो तो बस इसी को कट करके और आप हल्का सा ड्राई होने देंगे तो kaju katli बढ़िया बन जाएगी हमारी। लेकिन यहाँ पे हम लेयरिंग कर रहे हैं तो ये मैंने बॉक्स के शेप का इसको काट के kaju katli के मिश्रण को डाल दिया है बॉक्स में। और एक लेयर और मैं चॉकलेट की इस पर फैला दूँगी। और हमारी चॉकलेट अभी मेल्ट ही है इस पर, तब हमें यहाँ जो भी डेकोरेशन करना हो तभी हम उस पर लगा देंगे। तो यहाँ पे मैं काजू के कट करे हुए पीसेस आधे आधे लगा रही हूँ, आप चाहें तो इस पर और भी कुछ लगा सकते हैं। और इसे सिर्फ हम पाँच मिनट के लिए फ्रीज़र में रखेंगे। और ये देख सकते हैं आप कितनी बढ़िया हमारी जो है मिठाई रेडी हो गई है। अब इसका जो आसपास का ये थोड़ा सा इवन नहीं है वो मैं हटा दूँगी और इसको हम निशान लगा के और बढ़िया पीसेस में कट कर लेंगे। ये देख सकते हैं कितना बढ़िया हमारा जो है एकदम बढ़िया मिठाई बनी है। तो इसको आप अपने मन चाहे आकार में जैसे चाहे वैसे कट कर सकते हैं। मैं यहाँ पे स्क्वायर्स में कट कर रही हूँ। और फ्रेंड ये सच में इतनी बढ़िया लगी थी। वैसे तो kaju katli भी बहुत अच्छी लगती है, लेकिन इसको मैंने थोड़ा सा कुछ नई स्टाइल में सोचा इस बार ट्राई करूँ आपके लिए। और ये बहुत ही ज़्यादा फ्रेंड yummy बनी थी। तो इसे आप बिल्कुल त्यौहार के दो तीन दिन पहले भी बना के रख सकते हैं। ये बाहर भी आराम से चार पाँच दिन तो ख़राब नहीं होगी और फ्रिज में तो आराम से इसे आप पंद्रह बीस दिन भी रख के खा सकते हैं। तो इस त्यौहार पे आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिए, बिल्कुल पाँच से दस मिनट के अंदर ही बन जाती है। और ये देख सकते हैं कितनी ज़्यादा yummy है, एकदम मुंह में घुल जाने वाली है। तो आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिए और हमेशा खुश रहिए, स्वस्थ रहिए और देखते रहिए Mamma's food corner. Thank you.